हेलो स्टूडेंट, इस लेक्चर में हम बात करेंगे बुलियन अलजेब्रा की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम जिसे बोलते हैं हम De Morgan's theorem, किस तरह से इसको वेरीफाई करते हैं और साथ ही साथ बुलियन एक्सप्रेशन को De Morgan's theorem की हेल्प से किस तरह से सॉल्व करते हैं, ये हम इसमें देखेंगे। इस वीडियो को आगे लेकर के इससे पहले एक अपील, चैनल को, चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करना और हाँ शेयर करना मत भूलना। तो चलो आगे बढ़ते हैं। ये हमारे पास De Morgan's theorem दो तरह, दो हमें थ्योरम यहाँ पर वेरीफाई करनी है। एक ए बी बार, बार मतलब क्या होता है, इसका कंप्लीमेंट होता है, ठीक है, ये इसका नॉट ऑपरेशन ये होता है, ठीक है। तो ए बी का नॉट ऑपरेशन है, मतलब ये क्या है, एंड का नॉट ऑपरेशन. आपने ए बी का क्या किया, एंड ऑपरेशन किया और फिर उसके बाद में आप इसका क्या कर रहे हैं, नॉट ऑपरेशन कर रहे हैं, ठीक है। तो ये किसके बराबर होना चाहिए, ए के नॉट ऑपरेशन प्लस बी के नॉट ऑपरेशन के बराबर होना चाहिए, यानी कि ए का नॉट ऑपरेशन, बी का नॉट ऑपरेशन, फिर दोनों का और ऑपरेशन इसके बराबर ये होगा, ठीक है। ऐसे ही हमने बात की है बी और ऑपरेशन के not operation plus A, sorry plus नहीं हम उसको बोलेंगे, uh, किसके बराबर आएगा, A bar dot B bar के हमारे इक्वल मिलेगा, यानी कि ए का नॉट ऑपरेशन, बी का नॉट ऑपरेशन, दोनों का एंड ऑपरेशन, क्योंकि बुलियन एक्सप्रेशन हमेशा ऑपरेशन की बात करता है। ये हमारे समझने के लिए कि प्लस है और ये मल्टीप्लाई है, पर ये एक्चुअली है क्या, ये और ऑपरेशन और एंड ऑपरेशन है, बार लगा दिया तो नॉट ऑपरेशन हो गया। तो ये हमें समझना जरूरी है, ठीक है। तो चलो हम समझने वाली भाषा में ही बात करेंगे इसकी। हमने क्या करा, ए बी को मल्टीप्लाई किया, इसका कंप्लीमेंट ले लिया, ए का कंप्लीमेंट प्लस बी का कंप्लीमेंट, और ए प्लस बी का कंप्लीमेंट इसको किसके बराबर हो जाएगा, ए का कंप्लीमेंट डॉट बी का कंप्लीमेंट। अब इसको वेरीफाई करना है इन ऑपरेशंस को, ठीक है। तो यहाँ पर ए की हमने आ, क्योंकि दो वेरिएबल है, ठीक है, अगर दो वेरिएबल है तो टोटल कितने कॉम्बिनेशन बनेंगे, दो बेटा हमारे पास, दो वेरिएबल मतलब बाइनरी है हमारे पास, टू का टू कितना बनेगा, फोर, कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेके थ्री तक। तो zero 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 one one zero और वन वन, इस तरह से हम लिखेंगे। किस तरह से लिखा जाता है हमने प्रीवियस लेक्चर में बात कर चुके हैं, वहाँ जाकर के देख लेना कि अगर दो वेरिएबल हैं तो किस तरह से हम इसको याद करने की जरूरत नहीं है, किस तरह से हम इसको लिखेंगे। साथ ही साथ अगर थ्री वेरिएबल हैं तो कैसे लिखेंगे, और अगर ए फोर वेरिएबल आ जाए तो किस तरह से हम इसको, कितने कॉम्बिनेशन में हम इसको किस तरह से लिख पाएंगे, तो वेटेज सिस्टम के थ्रू हम इसको लिख सकते हैं। तो यहाँ पर याद करने वाला जो कॉन्सेप्ट है ना वो पूरा खत्म हो जाता है, क्योंकि हमें न्यूमेरिकल सॉल्व करना है तो ये टेबल हमें याद होना चाहिए। और अगर हमें इसकी ट्रिक मालूम है तो फटाफट से टेबल अपनी साइड में कहीं लिख लो और उसको बना लो, ठीक है। क्योंकि जब आप टू वेरिएबल में तब तो दिक्कत नहीं आएगी, थ्री वेरिएबल और फोर वेरिएबल में ये प्रॉब्लम आती है, ठीक है। तो ये आपको बनाना आनी चाहिए। तो ये बनाना हम ऑलरेडी प्रीवियस लेक्चर में समझ चुके हैं, तो वहां जाकर इसको देख लेना, ठीक है। अब हम बात करते हैं सबसे पहले ए बार की। तो ए बार हमें क्या मिलेगा, यहाँ पर जीरो का कंप्लीमेंट वन मिलेगा, वन मिलेगा, ठीक है। जीरो का वन, वन का क्या हो जाएगा जीरो, वन का जीरो। ऐसे बी बार की अगर मैं बात करूँ तो क्या मिलेगा मुझे, वन जीरो वन जीरो ये मिलेगा, ठीक है। ए बी का हमें लेना है बार, यानी कि हमें क्या करना पड़ेगा, पहले दोनों का पहले मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, किसका, ए और बी का पहले एंड ऑपरेशन करना पड़ेगा, फिर इसका नॉट ऑपरेशन है उसका कंप्लीमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। चलो करके देखते हैं। ए बी का डॉट प्रोडक्ट निकालेंगे तो क्या मिलेगा मुझे, जीरो मिलेगा, जीरो का कंप्लीमेंट वन होगा, ठीक है।
इसके बाद ज़ीरो वन ज़ीरो वन मिलेगा, वन ज़ीरो ज़ीरो वन मिलेगा, वन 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 ज़ीरो मिलेगा। तो ये हो गया, ठीक है। ऐसे अब A bar plus B bar, A का कंप्लीमेंट कितना होगा, वन होगा, तो ऑलरेडी हमारे पास है, तो वन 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 मिलेगा, वन ज़ीरो वन मिलेगा, ज़ीरो वन वन मिलेगा और ज़ीरो ज़ीरो मुझे क्या मिल रहा है, ज़ीरो मिल रहा है। जरा देखो पहला वाला जो हमारा स्टेटमेंट है वो यहाँ से प्रूफ हो जाता है कि A B bar equal to किसके बराबर हो रहा है, ये A bar plus B bar के इक्वल हो रहा है। तो यहाँ से ये जो ट्रुथ टेबल है ये इसको क्या कर रही है, वेरीफाई कर रही है। तो ये तो हमें समझ में आ गया। अब हम आते हैं किस पे, दूसरे वाले स्टेटमेंट पर, ठीक है। तो दूसरा किस तरह से होगा, ए प्लस बी। तो पहले ए बी को ऐड करो, फिर इसका नॉट ऑपरेशन ले लो या उसका कंप्लीमेंट ले लो। जीरो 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 तो वन मिलेगा, वन जीरो वन जीरो मिलेगा, वन जीरो वन जीरो मिलेगा, वन वन जीरो मिलेगा, ठीक है, ये हो गया। ऐसे अब A bar dot B bar या इसका एंड ऑपरेशन दोनों का, तो ए बार हमारे पास है तो वन मिलेगा, वन जीरो जीरो मिलेगा, जीरो वन वन और जीरो जीरो जीरो। जरा देखो यहाँ पर भी क्या आ रहा है हमारे पास, ये इक्वल हमें यहाँ पर मिल रहा है, तो ये भी इसके लिए वेरीफाइड है। तो इस तरह से आप De Morgan's Theorem को क्या कर सकते हैं, इसके लिए आप वेरीफाई कर सकते हैं ट्रुथ टेबल की हेल्प से। चलो अब इसके न्यूमेरिकल पे चलते हैं कि न्यूमेरिकल को हम सॉल्व करेंगे कैसे। ये हमारे पास कुछ न्यूमेरिकल है और इस तरह से न्यूमेरिकल्स को हमें सॉल्व कर, अब इस न्यूमेरिकल को क्या करना है, हमें De Morgan's Theorem से ही हम इसे सॉल्व कर पाएंगे, क्योंकि हमें क्या मिल रहा है, सब पे एक बार देखने को मिल रहा है। तो अगर किसी पॉइंट पे हमें बार अगर देखने को मिल रहा है, कंप्लीट एक बार हमें देखने को मिल रहा है, बड़ा सा बार छोटा सा बार <laughs> इस तरह से अगर मिल रहा है, तो De Morgan's Theorem को वहाँ पे अप्लाई करना पड़ सकता है, ठीक है। तो चलो अब जरा सबसे पहले ये एक बड़े वाला बार हमें मिल रहा है तो उसको ओपन कर लेते हैं, कैसे सॉल्व होगा ये। तो यहाँ पर आ जाएगा ए बी बार का क्या मिल जाएगा मुझे, बार मिल जाएगा, डॉट होगा, ए बार का बार हो जाएगा, डॉट ए बी का बार हो जाएगा। यही हमने समझा था भाई, तीन है ना यहाँ पर, वन टू थ्री, तीनों किसमें और ऑपरेशन में स्टेटमेंट देखते हैं, अगर ऑपरेशन का क्या हो रहा है, नॉट हो रहा है, तो सभी पे क्या होगा, ये बार डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा और साथ में क्या आ जाएगा, उनका एंड ऑपरेशन हो जाएगा, ठीक है। तो हमने क्या करा, तीन एडिशन में तीनों का क्या हो गया, मल्टीप्लाई हो गया, सब पे बार अप्लाई कर दी, ठीक है। अब इसे आगे हम अप्लाई करते हैं, तो यहाँ पे ए बी बार का बार यानी कि कंप्लीमेंट का भी कंप्लीमेंट क्या मिलेगा मुझे, ए बी मिलेगा, डॉट मुझे क्या मिलेगा, ए मिलेगा। अब इसको अगर हम करें तो क्या मिलेगा मुझे, यहाँ पर, यहाँ मिलेगा मुझे A bar plus B bar. ये किससे मिल रहा है मुझे, ये मिल रहा है इसके फर्स्ट स्टेटमेंट से मिल रहा है, देखो जरा A B bar equal to A bar plus B bar, ठीक है। आगे सॉल्व करें तो जरा देखो यहाँ पे क्या आ रहा है, हम इसको थोड़ा सा अरेंज कर लेते हैं, A dot A B A bar plus B bar. तो अगर हम यहाँ पे देखें तो हमें क्या मिलना है, यहाँ पे ए डॉट बी मिलेगा, क्योंकि ए डॉट ए क्या हो जाता है, ए होता है, बी मिलेगा, ठीक है। A bar plus B bar, इसकी वैल्यू निकालें तो क्या होगा, इसमें आप क्या करें हम, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ अप्लाई कर देते हैं, A bar plus A B B bar. तो ए डॉट ए बार क्या होता है, जीरो होता है, तो zero B dot B bar zero मिलेगा। ओवरऑल रिजल्ट क्या मिला मुझे यहाँ पर, जीरो मिला। तो इस तरह से हम De Morgan's theorem को अप्लाई करते हुए किसी भी एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई कर सकते हैं, उसकी वैल्यू को हम फाइंड कर सकते हैं। उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। चलिए हम क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। इसे सॉल्व कैसे करना है, यहाँ पर भी हम यहीं पर वही मेथड हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे। ए ले लेते हैं सबसे पहले, और ए बी बार की अगर हम बात करें तो क्या मिलेगा, A bar plus B bar मिलेगा। इस वाले सेक्शन के लिए मैं क्या लिखूंगा, बी, यहाँ पे लिखूंगा मैं A bar plus B bar हम यहाँ पे लिखेंगे, ठीक। अब यहाँ पर हम इसको ले लेते हैं A dot A bar plus A B bar हो जाएगा। यहाँ पे क्या मिलेगा मुझे, B A bar plus B dot B bar मिलेगा। तो जरा देखो यहाँ पे क्या कितना मिल रहा है मुझे, zero plus A B bar मिल रहा है। यहाँ पे क्या मिल रहा है मुझे, B A bar plus zero. तो यहाँ पे मुझे ओवरऑल जो रिजल्ट मिला वो क्या मिला मुझे, दोनों का अगर मल्टीप्लाई करें तो मुझे यहाँ पे मिलेगा A B bar dot B A bar, result zero. ठीक है, कैसे हो गया जीरो भाई, ये देखो जरा क्या रहा है, बी डॉट बी और यहाँ पे क्या ए डॉट ए बार, सभी का वैल्यू क्या मिलना है, जीरो मिलना है। तो यहाँ पर क्या हो गया, ये जीरो हमें यहाँ पर मिलेगा। तो उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको अब समझ में आ गए होंगे कि De Morgan's theorem को किस तरह से सॉल्व किया जाता है, इसकी हेल्प से किसी भी एक्सप्रेशन को हम किस तरह से सिंप्लीफाई कर सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, हाँ शेयर करना मत भूलना।